मस्कार दोस्तों सागत आपके युटूब चैनल साउंड के सोकिन पर और फेंड्स मैं आज आपको बताना चाहूंगा कि हमारे टोपिक है वह यह है कि हम एंप्लिफायर और स्पीकर को कैसे मैच करते हैं हमारे पास अगर एंप्लिफायर है तो हमें स्पीकर खरीदना है तो हम हुआ है है हुए फेंट फेंडर मैं बात करूं एंप्लिफायर की स्पेसिपिकर न की अगर हमारे पास पिकर है हमकों के एंप्लिफायर खरीदना या हमारे को दोनों और तो उसलिए में kans have Dug ennais deومस um metam случае किसि अभी किशी अउंप स्वेस्दया सबक्राइब की हमको जो मोश्ट को मन है वह मुझको देखना है कि कितने इंपिडियेंस में पेतने होंपर हमारे कितने शफूक कि लिर रहा है और कि चैनल क्या थो हम को मेन उसी आउटपूट देखेंगे तो आट हों पर कम होगा तो जैसे जैसे इंपिडेंस कम होता जाएगा उसके आउटपूट बढ़ती जाएगी तो फ्रेंट्स हमें उस चीज का ध्यान रखना है करते हमें सपीकर की बात करते हों अगर हमारे पास फिकर हमको करीदना है थो देंखाज हमें स्पेकर का पता हुंना चाहि're कि हमारे पास को स्पेसिफिट संदेखना पड़े जांदेगा impedance के थाब से कितने output है इसको जहिलने के लिए उसक आउटपूट जहिलने के लिए हमें speaker कितने वाटका चाहिए तो उसमें speaker की सभाइब में देखना पड़ेगा कि उसकी output जो होगी हमारी वो कितने ohm पर वो कितना output दे रहा है और speaker की एक और खास बात है फ्रेंस में आपको बताओं कि speaker जाजतार 8 ohm के होते हैं अगर आउजा में जाएंगे तो 16 ohm के भी होते हैं तो 90% जो speaker होते हैं जो हम professional यूज करते हैं प्रोफेशनल नोटे यह आर्ट वो गया या आउजा ओगया और कोई बोस अगर होगे तो उनमें फ्रेंट से एक चीज का ध्यान रखते हैं जो उसकी आउटपुट एश्पीकर की वो होती है प्रोग्राम यह कंटिन्यूस होते है और प्रीक होता है यह तीन में डिवाइड होता है इसकी वाट की आउटपुट दे रखी है और तीसरा है आप पीक उसमें होगा तो पीक लगबग जो हमारा पावर होती है तो उसका डबल होता है मेरा कहने के मतलब यह कि हमारे पास अगर पावर में उसको पांसो वाट आपको देखना पड़ेगा उसकी जो पांसो वाट प्रोग्राम लगबग मिलेगी साथ वाट और पीक मिलेगी आपको लगबग तो इस बात का आपको ध्यान अगना कि जो उसकी पावर उसने में लिखी हुई है कुछ लोकल कंपनियांस होती है तो उसकी पीक को लिख देती है कि यह तीन अगर वाटका है और कुछ है जो प्रोफरेशनल वो तीनों चीज़ों को मेंसन करते हैं स्पेसिविसमें कि यह इतन जो एम्प्लिफायर लगाएंगे उसकी आउटपुट लगबग 500-1000 के बीच में होनी चाहिए आपकी उसकी आठ होम पर जो आपको पावर की एम्प्लिफायर के आउटपुट होगी वो आठ होम पर आपको 500 कम से कम देना चाहिए और मैक्सिम आपको उसको 1000 तक भी ले सकते बट उस बात का ध्यान रखे कि 1000 पर देने पर रिस्क जादा है तो आप डेट को ना इसका मानते हैं जो थोटिकल है मैं बहुत जिगा देखा जो थोटिकल कहीं मिल जाए बट सभी लोगों ने अपने अपनी साब से अपनी थोरी बना रखी है बट मैं मानता हूं कि उसको पीक पर नेके आप पांसु से लेके और उसको 700 तक उसकी आउट़गों तो वो झाधा चैएगा उसकी लाइफ स्पीकर की जादा अची रहेगी अगर पीक पर चलता है जादा वाट में चलता है तो उसकी जो कौइल होति है वह ज़्यादा करंटर लेने की वज़ए से काली पड़ जाती धीर धीर और वो कुछ दिन बाद या कुछ टाइम बाद कुछ पीरिट भी खराब जल्दी हो जाएगा स्पीकर अगर स्पीकर फुकने का भी में में रिजन यही रहता है कि ज्यादा अगर लोड होगा एंप्लीफायर पर तो एंप्लीफायर वो डीसी वोल्टेज उसमें देना शुरू कर देता है जिससे उसका जो वायर होता है कोईल होती है वो खराब होनी शुरू हो जाती है तो उस बात का आप उसमें ध्यान रखें कि साइद अगर आपके समझ में आ गया हो तो मैं बस इतन होती है बट एंप्लीफायर का जो हमारी आउटपुट है वो डिपैंड करती है हमने कितने इंपिदेंस में अगर हमारे पास स्पीकर जो मैं है 500 वाट का आट होम पर है कंट्यूनिस में और उसकी पीक आपकी बनेगी लगबग 1000 वाट के आसपास और हमारे पास जो एंप्ल 100 वाट का आपको चलाना है तो उसकेस में आप 1000 वाट तक भी दे सकते हैं उसमें आप एंप्लीफायर की वो जो उसका जो नोब होती है उसको थोड़ा बीच में कर दें बट उस चीज में इस्चू क्या हो जाता है कैबर वैसे होने को तो कुछ नहीं होगा बट कंट्यूनि का पॉजिटिव से नेगिट्ब का नयगेड्म से अगर एक और चीज में आपको बता हूँ अगर हम उसने पॉजिटिव नेगेटिव को देखने तो उसका जो अगर उचनिचंट करेंगा तो तो एक मेरे वीडियो वीडियो आपको कैसे लगल क्यम्स करके बता सकते हैं तो